कितना परेशान है नौ सौ से हजार रुपए में बेच
नलिन कोहली, उन्होंने बताया कि किन हालात पे अगर आप बातचीत के टेबल पर आ जाते हैं तो हो सकता है वो आंदोलन वापस ले ले। कब आएगी सरकार बातचीत के टेबल पर?
कह रहे हैं हम तो कह रहे हैं तो उससे पहले बातचीत करने में क्या परेशानी उसमें मतलब इसमें कोई परेशानी है बातचीत करने में?
कि अगर मगर का तो मैं जवाब दे नहीं सकता दीपक जी, लेकिन जिस बात को देखना ज़रूरी है कि प्रधानमंत्री जी ने बड़े एक शुभ पर्व पर
मतलब इस, इसमें कोई ईगो प्रॉब्लम है? ये जरूरी ये जरूरी जरूरी है कि
बाजवा साहब, अब BJP से
पर्व पर गुरु
किसानों ने तो इससे बड़ा
नलिन जी की बात सुन लेते हैं।
पूरब के पर्व पर उन्होंने एक बहुत बड़ा संदेश है।
बाजवा साहब, आपकी बात हो गई, नलिन जी की बात सुन लेते हैं, फिर विभाकर जी और Ashutosh के पास जाएंगे।
जी दीपक जी, तो मैंने कहा प्रधानमंत्री जी ने बड़े एक शुभ पर्व पर्व पर, गुरु पूरब के पर्व पर एक बड़ा महत्वपूर्ण संदेश दिया। आपने खुद कहा बड़ा दिल दिखाया उन्होंने। वो तो यहाँ तक भी गए कहने के लिए कि मैं देशवासियों से माफ़ी मांगता हूँ, क्योंकि कृषि को लेके ऐसा थोड़ी ना है कि मोदी जी की सरकार ने पिछले सात आठ सालों में कदम नहीं उठाए। आप ही बताइए कि यहाँ पर एमएसपी की रिकॉर्ड खरीद हो रही है, तीन बार दाम बढ़ाए गए एमएसपी के लिए ताकि फ़ायदा मिले। किसानों के सम्मान के लिए दो हज़ार रुपये हर प्रति तीन चार महीने में एक बार जाते हैं, बारह तेरह करोड़ किसान के बैंक अकाउंटों में जाते हैं डायरेक्टली। मतलब सब्सिडीज रखी जा रही है, फार्मर प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशंस बन रहे हैं, क्रॉप के ऊपर में इम्प्रूवमेंट कैसे हो, ज़ीरो क्रॉपिंग हो, मतलब बजट क्रॉपिंग, ये सब पे चिंता होती जा रही है लगातार। तो ऐसा नहीं है कि प्रधानमंत्री जी की और मोदी जी की सरकार काम नहीं कर रही है किसानों के लिए। उस दिन उन्होंने ये कहा और उन्होंने एक अपील भी कही, भाई इस शुभ दिन पर सब लोग अब वापस घर जाए, परिवार के साथ रहे। और एक समिति का गठन तो उन्होंने अनाउंस कर ही दिया, जो बाकी विषयों पर चर्चा करेंगे, बातचीत करेंगे, हल निकालेंगे। क्योंकि ऐसा तो कृषि और हमारे किसान भाइयों के लिए जो करना है उचित चीज़ सरकार करेगी ही। अब बाकी जो आपके सवाल है उसका जवाब तो संयुक्त मोर्चा या उनके नेताओं को ही देना पड़ेगा कि क्यों नहीं हट रहे या क्या नहीं हटते। इसके लिए भाजपा का तो प्रवक्ता बोलेगा नहीं। और जो राजनीतिक दल है जैसे कांग्रेस पार्टी और अन्य दल, उनका राजनीतिकरण किसी भी चीज़ का करना स्वाभाविक है, क्योंकि 50 साल में उन्होंने चिंता तो की नहीं, गरीबी हटाओ का नारा दिया लेकिन गरीबी हटाई तो नहीं। बैंक राष्ट्रीयकरण का नारा दिया ताकि गरीबों के बैंक अकाउंट बने, तो वो तो गरीबों के अकाउंट बने नहीं। एक प्रधानमंत्री जनधन योजना में 45 करोड़ अकाउंट कैसे बन गए फिर दो साल के अंदर, गरीबों से गरीब से गरीब लोगों के लिए। तो ये कथनी करनी का गैप जो है ये तो राजनीतिक दल अपने जवाब दे।
ठीक है,
बाकी भारतीय जनता पार्टी हमेशा ही और हमारी सरकार हमेशा ही किसान और अपने कृषि के लिए लगे हुए हैं।
ठीक है।